अस्सलाम वालेकुम and welcome to school of thought. आज का टॉपिक आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले आउटलाइन आउटलाइन के अंदर हमारे पास इंट्रोडक्शन जनरल टू स्पेसिफिक, उसके बाद understanding the dilemma of corruption, corruption के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो सारी डिस्कस करेंगे हम। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास होगा corruption in Pakistan. तीन केस स्टडीज़ हम इसमें डिस्कस करेंगे corruption in politics and bureaucracy की। इसके अंदर मैंने आशियाना हाउसिंग स्कीम को कंसिडर किया है बजाय इसके कि मैं पनामा को करता, चूँकि वो केस स्टार्ट कुछ और तरह से हुआ था और वो कंक्लूड किसी और तरह इकामा पे हो गया। Corruption in judiciary, Panama papers में एक जज साहब थे उनका भी नाम आया था। Corruption in military, good signature plots हैं वो देखेंगे क्या चीज़ है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि ग्लोबल रैंकिंग ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के तहत पाकिस्तान की क्या आ रही है corruption में और इसके ऑपोजिट इंडिया की क्या सिचुएशन है। फिर हमारे पास रीजंस होंगी कि corruption की वजूहात क्या हैं पाकिस्तान में। एक तो सबसे बड़ी वजह है Feudalistic politics हैं यहाँ पे, फिर इन्हीं फ्यूडल लोगों ने पॉलिटिसाइज कर दिए हुए हैं सारे स्टेट डिपार्टमेंट्स। उसके बाद Lack of Transparency है पब्लिक सेक्टर में, और जो करप्ट है उनको कभी भी अकाउंटेबल नहीं माना जाता या ना ना ही उनसे कोई अकाउंटेबिलिटी पे क्वेश्चन होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है weak and corrupt law enforcing institutions, हमारा NAB, एफ आई ए और उसके बाद एंटी corruption डिपार्टमेंट, उस पर बात करेंगे। हमारा यहाँ पे कल्चर जो है वो करप्ट लोगों को ज़्यादा सपोर्ट करता है बनस्बत विसल ब्लोअर्स के। विसल ब्लोअर्स कौन होते हैं मैं आपको इस पैरा पे जाके एक्सप्लेन करूँगा। Ills of corruption क्या क्या है यहाँ पे, हमारे यहाँ पे तरह तरह के क्राइसिस हैं, economic crisis, water crisis, energy crisis, वजह क्या है corruption. उसके बाद हमारे यहाँ पे क्राइम रेट को प्रमोट करती है corruption और सोशल फैब्रिक को इसने डिस्टर्ब कर दिया है। हमारे मुल्क के अंदर गुर्बत और महंगाई दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही हैं, वजह क्या है corruption. फिर हमारी डिपेंडेंस इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और दूसरी कंट्रीज़ के ऊपर बढ़ गई है, हमें अपना मुल्क चलाने के लिए कर्ज़े भी चाहिए और इमदाद भी चाहिए। उसके बाद हमारे मुल्क की साख ख़राब हो चुकी है, इंटरनेशनली हम कहाँ खड़े हैं, एफ डी आईज़ रुकी हुई हैं, बहुत सारे मसले मसाइल हैं, वजह क्या है हमारी मुल्क की साख ख़राब हो गई है corruption की वजह से। उसके बाद ये है कि हमारी इकनॉमिक प्रोग्रेस, आगे बढ़ने की जो हमारी प्रोग्रेस है वो बिल्कुल रुक सी गई हुई है, वजह क्या है फिर corruption. नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है remedies का, और remedies के अंदर सबसे पहली रेमेडी हमारे पास है strong legal framework and enforcement of law. हमारे जो इदारे हैं जो इतने कमज़ोर हैं और जो ख़ुद भी करप्ट हैं उनको स्ट्रॉन्ग करने की और उनसे इन्फोर्समेंट करवाने की ज़रूरत है। फिर हमारे पास है कि हम अपने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस मैनेजमेंट डिपार्टमेंट्स जो हैं उनकी रिफॉर्म्स करें, किस किस्म की करेंगे वो हम इस पैरा के अंदर डिस्कस करेंगे। फिर इंटरनेशनल लूप होल्स, जैसे हमें पता है कि corruption के बाद हमारा पैसा सारा का सारा स्विट्ज़रलैंड या दूसरे फॉरेन अकाउंट्स में चल जाता है, तो वो इंटरनेशनल लूप होल्स को बंद करना होगा हमें। Empowering the public through awareness campaigns, अक्सर लोग इसमें लिटरेसी या इलिटरेसी की बात कर जाते हैं, बात अवेयरनेस की है इसके अंदर मेजरली। लोगों को पता ही नहीं है उनके राइट्स क्या हैं या वो किस तरह अपने डिपार्टमेंट्स में जाके काम करवा सकते हैं, लिहाजा इलिटरेसी इसमें मसला नहीं है, अवेयरनेस इसमें मसला है।
नेक्स्ट पॉइंट इसके अंदर है promoting and protecting whistle blowers. हमें विसल ब्लोअर्स को प्रोटेक्ट भी करना चाहिए और प्रमोट भी करना चाहिए। इसके ऊपर एक लॉ है, उस लॉ के तहत हम इस पर डिस्कशन करेंगे। फर्दर इसके अंदर है ensuring transparency through the right of information, इसके ऊपर भी एक लॉ है, उसकी भी हम हवाला दे के इस पर बात करेंगे। और फिर हमारे पास होगा कि holding the corrupt liable accountable, जो भी बंदा corruption करता है उसको अकाउंटेबल बनाना चाहिए। और वो किस तरह होगा, जब इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ और ये बाकी सारे प्रोसीजर मीट होंगे तो वो ऑटोमेटिकली बंदा अकाउंटेबल होगा। और लास्ट में हमारे पास इसमें कंक्लूजन है। इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आपको डिस्कस कर लूँ, वो ये है कि corruption का जब भी जिक्र आएगा तो उसका कंटेक्स्ट हमेशा पब्लिक ऑफिस होल्डर होता है। हम अच्छे से जानते हैं कि कंपनीज भी इन्वॉल्व हैं टैक्स इवेजन के अंदर, बहुत सारे लोग भी इन्वॉल्व हैं corruption के अंदर। एक सिंपल सी मिसाल ये है कि अगर आप फल लेने गाड़ी पे जाएं तो आपको फल वाला कोई और रेट देता है, और अगर वही आप पैदल चले जाएं तो आपको रेट और देता है। एक किस्म की बदअनवानी वो भी कर रहा है, लेकिन वो कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है। लिहाजा Pakistan के कंटेक्स्ट में जब भी बात होगी तो पब्लिक ऑफिस होल्डर से रेलेवेंट होगी, प्राइवेट सेक्टर को भी आप एक साइड पे कर देंगे। तो सबसे पहले हमने इसमें जनरल स्टार्ट लिया है कि हदीस से कि कोई भी मुसलमान उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने भाई के लिए भी, वो मुसलमान भाई के लिए वही ना पसंद कर ले जो अपने लिए करता है। इस हदीस को लिखने का मकसद क्या है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो कंबाइंड इंटरेस्ट की तरफ हमारा ध्यान किया है ताकि हम फेथ तक पहुंच सकें, लेकिन यहाँ पे हम कंबाइंड इंटरेस्ट को छोड़ के सेल्फ इंटरेस्ट की तरफ जाते हैं, और जब हम सेल्फ इंटरेस्ट की तरफ जाते हैं तो हम लालच की तरफ जाते हैं, और अल्टीमेटली लालच आपको corruption की तरफ ले जाता है। मज़ीद हमने लिखा कि corruption जो है वो दूसरों का नुकसान करके अपना फ़ायदा करने की एक चीज़ है। इस ये गेम है एक अनफेयर गेन्स की और इलीगल मनी की। फर्दर हमने इसमें लिखा कि अनफॉर्चुनेटली Pakistan के अंदर corruption बहुत ज़्यादा है और ये तकरीबन हर डिपार्टमेंट में मिलती है, पीएन से लेके हेड तक हर बंदा corruption कर रहा है, और इसके बहुत सख्त इम्पैक्ट्स हैं पॉलिटिक्स पे, इकोनॉमी पे, डेवलपमेंट पे, सोशल इम्पैक्ट्स हैं। और ये कोई ज़्यादा कह जाना नहीं होगा कि corruption जो है वो हर चीज़ की वजह है। तो ये सारा कुछ हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है understanding the dilemma of corruption. इसके अंदर सबसे पहली चीज़ ये है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक डेफिनेशन दी है जिसके तहत आप पब्लिक ऑफिस का गलत इस्तेमाल करो प्राइवेट गेन के लिए, ये इसकी डेफिनेशन है। लेकिन multifaceted है corruption. Falsification of information, गलत information फराहम कर देना, जैसे कि मरियम नवाज़ ने फराहम की थी, सच को छुपा लेना, बहुत सारे पॉलिटिशियंस छुपाते हैं।
फैक्ट्स को मिसरिप्रेजेंट कर देना, बहुत सारे सियासतदान ये भी करते हैं। फिर उसके बाद Misapplication of skills आपकी जुडिशरी करती है, इंसाफ बेचते हैं। उसके बाद Money laundering, ये तो हर दूसरा तीसरा बंदा करता है, पीछे काफ़ी इशू बना रहा था स्पेशली पीपल्स पार्टी से रिलेटेड। उसके बाद Evasion of taxes, ये भी तकरीबन हर बिजनेसमैन करता है, लेकिन वो बिजनेसमैन अगर पॉलिटिशियन है या ब्यूरोक्रेट है या मिलिट्री का बंदा है तो फिर वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर उसके बाद है ज़मीनों पे कब्ज़े, ये भी आप जानते हैं कि लैंड माफिया है और वो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं, और उसके अलावा उनको सपोर्ट भी काफ़ी सारे लोग करते हैं ब्यूरोक्रेसी के। फर्दर आ जाता है कि all of these are fulfilled with various method of accomplishment. काफ़ी सारे ऐसे तरीकाकार हैं जिनके थ्रू इसे अचीव किया जैसे जैसे रिश्वत हो गई, graft हो गया, फिर उसके बाद extortion हो गई। Extortion एक तो भत्ता होता है, उसके अलावा अगर आप पुलिस में अपनी रिपोर्ट दर्ज कराने जाएँ वो भी आपसे पैसे लेते हैं बाई फोर्स के, हमें पैसे दो नहीं तो हमने पर्चा नहीं करना, वो भी एक किस्म की extortion है। kickbacks है, cronyism है। cronyism आपकी वो चीज़ कि अगर आप अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को अच्छे से डिपार्टमेंट में लगवा दो by on the basis of influence, जो कि आप या तो कोई पार्लियामेंटेरियन हो या आप ख़ुद कोई ब्यूरोक्रेट हो या कोई आप मिलिट्री के बंदे हो या आप कोई जज हो। उसके बाद गबन, ये सारा कुछ जो है ये corruption के ज़िम्मे में आ जाता है। फिर फर्दर लिखा है कि National accountability bureau जो है उसने अपने स्केड्यूल के तहत कुछ punishable एक्ट्स बताए हैं, और वो एक्ट्स कौन कौन से हैं कि आप willful default करो payment की, फर्दर ये कि कोई बंदा corruption कर रहा है आप उसको हेल्प करो, criminal conspiracy करो, आप गलत information दो, आप उनके सवालों के जवाब देने से इनकार कर दो, false evidence प्रोड्यूस करो, गबन करो, misuse of authority करो, fraud करो, और उसके बाद acquisition of asset करो फॉर corrupt practices. ये सारा कुछ टोटल का टोटल नॉलेज है जो कि हमारा corruption से रेलिवेंट है। ये डिस्कस करने के बाद हम फर्दर मूव करेंगे कि Pakistan के अंदर अब corruption किस नौइयत की है। पैरा टू के अंदर हमारे पास है corruption in Pakistan. इसके अंदर मैंने आशियाना हाउसिंग स्कीम लिया है, आपको जौन सा भी बेहतर लगता है आप वो इंक्लूड कर लें, चूँकि बहुत सारे केसेस हैं, लेकिन ये एक तो रिसेंट है, उसके अलावा ये कि इसके अंदर ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिशियंस दोनों कवर हो जाते हैं। बनस्बत अगर हम पनामा लीक्स की बात करें तो उसके अंदर अब अगर नवाज शरीफ की बात की जाए वो टोटली ऑपोजिट चला गया है, corruption का केस इकामा पे जाके उसका फैसला हुआ तो वो नामुनासिब हो जाएगा। बात इसके अंदर हमने लिखी है कि क्लूजन की गई थी ब्यूरोक्रेट्स अहद चीमा, फवाद हसन फवाद और चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब, ये इन तीन बंदों ने मिल के इनके ऊपर पहला इल्ज़ाम ये था कि चीफ मिनिस्टर साहब ने कैंसिलेशन की थी कंट्रैक्ट की, जो कि एक सक्सेसफुल बिडर को मिला था, और जब इन्होंने दूसरी को कंपनी को दिया तो उसमें एक सौ तिरानवे मिलियन रुपीस का नुकसान हुआ। दूसरा इल्ज़ाम इन लोगों के ऊपर ये था कि इन लोगों ने पंजाब लैंड अथॉरिटी, जिसके उस वक्त हेड फवाद हसन फवाद थे, और उनको डायरेक्ट कर दिया कि ये लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी को शिफ्ट कर दें जिसके हेड उस वक्त अहद चीमा साहब थे। तो फर्दर लॉस हुआ 715 मिलियन रुपीस का। उसके बाद लास्ट इनके ऊपर एलिगेशन ये था कि इन लोगों ने इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी कंट्रैक्ट जो है वो एक सौ बानवे मिलियन रुपीस के अंदर साइन किया, जबकि एक वेल रिप्यूटेड कंपनी वही सारा कुछ इनको 35 मिलियन रुपीस के अंदर करके देने को तैयार थी। दो साल गुजर चुके हैं, लेकिन इस corruption केस के ऊपर अभी तक कोई पेश रफ्त नहीं है। ना तो अहद चीमा साहब को कोई सज़ा हुई, ना तो फवाद हसन फवाद को कोई सज़ा हुई, ना तो शहबाज शरीफ साहब को कोई सज़ा हुई। ये हमने लिख दिया कि ना तो अभी तक गिल्टी हुए हैं और ना ही वो इनोसेंट साबित हुए हैं। पैरा नंबर थ्री के अंदर हमारे पास है जुडिशरी की corruption, और इसमें पनामा पेपर्स में एक बंदे का नाम आया था, वो जस्टिस फ़ारूक इरफान खान है। सन 2010 से लेके 2019 तक ये एज अ जज of Lahore high court serve करते रहे हैं। 2019 में इन्होंने रिज़ाइन किया था। वजह ये थी कि पनामा का केस इनके आ, उसकी कंप्लीशन की तरफ जा रहा था, तो ये रिज़ाइन कर गए। उसके अलावा इन पे एक और इल्ज़ाम ये भी है कि ये अपना बिज़नेस करते रहे हैं, जबकि ओथ टेकिंग टाइम पे एक एडजुडिकेटर को ये अलाउ नहीं है कि वो अपना बिजनेस करे, अगर कर रहा है तो उसे डिसओन कर दे। ये उसके बावजूद करते रहे। फर्दर ये कि हमारी लिस्ट ऑफ corruption चार्जेस जो है जजेस के ख़िलाफ़ वो एग्जॉस्टिव है, बहुत लंबी है। अगर हम सिर्फ के पी के की बात करें तो पेशावर हाई कोर्ट के अंदर काफ़ी सारे जजेस सालाना फ़ारग होते हैं, जिसमें एडिशनल सेशन जज और दूसरे डिस्ट्रिक्ट जजेस होते हैं। आप अगर गूगल करें तो आपको काफ़ी लिस्ट मिल जाएगी नाम के साथ, लेकिन वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे जितना ये एक बंदा इंपॉर्टेंट बन जाएगा, क्योंकि ये पनामा में इन्वॉल्व था। फर्दर हमने इसमें लिखा कि ये जुडिशरी में corruption का सबसे पहला केस उन्नीस सौ इक्यावन में रिपोर्ट हुआ था और ये तब से अब तक मसला चला ही आ रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है पैराग्राफ नंबर फोर और इसके अंदर corruption है मिलिट्री की, मुशर्रफ साहब की। गुड सिग्नेचर प्लॉट्स पे डिस्कशन करेंगे। 2014 के अंदर NAB के अंदर एक पिटीशन फाइल हुई जो कि एक रिटायर्ड कर्नल ने की थी। उनके तहत corruption former dictator cum president यानी कि मुशर्रफ साहब, उन्होंने बहुत ज़्यादा corruption की है और corruption को फ़ौज के अंदर प्रमोट करने वाले या एंटर करने वाले जो है वो मुशर्रफ साहब हैं। 2018 के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने NAB को डायरेक्ट किया। आप देखें कि 14 के अंदर पिटीशन गई थी लेकिन उसके ऊपर चार साल काम नहीं हुआ, 2018 में हुआ, चार साल बाद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने NAB को डायरेक्ट किया कि आप इनकी तहकीकात करें। उन्होंने डिमांड किए कर्नल साहब से सबूत और कर्नल साहब ने वो सबूत दे दिए उनको, ठीक है। एलिगेशंस के मुताबिक जो फॉर्मर डिक्टेटर थे उन्होंने तकरीबन थाउजेंड बिलियन रुपीस की लैंड जो है वो अवार्ड की है रिटायरमेंट के ऊपर आर्मी लीडर्स को। उसके अलावा उनकी एक हिडन स्कीम है जिसे जिसके तहत इन्हें five plots and fifty acres of land award की जाती है, जिसे ये लोग गुड सिग्नेचर प्लॉट कहते हैं। और प्लेंटिफ ने फर्दर ये भी कहा, यानी कर्नल साहब ने फर्दर ये भी कहा कि ये इंट्रोड्यूस किया है इन्होंने corruption को मिलिट्री हिरार्की के अंदर। ये सारा कुछ हमने बताया, लेकिन इस केस का भी क्या हुआ, मुशर्रफ साहब यहाँ पे मौजूद नहीं है, ये हमने एंड पे लिखा, और ये कब तक चलेगा हमें कोई पता नहीं है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है ग्लोबल रैंकिंग ऑफ Pakistan. अभी तक हमने डिस्कस कर लिया corruption है क्या, Pakistan के अंदर कितनी है और कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं, और हमें पता लगा कि हमारे सारे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व हैं। आपकी पॉलिटिक्स, पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व हैं, ब्यूरोक्रेसी इन्वॉल्व है, आपकी मिलिट्री, जुडिशरी, सारे के सारे इन्वॉल्व हैं, तो पीछे कुछ नहीं बच जाता। अब बात करते हैं ग्लोबल रैंकिंग की, ताकि देख सकें कि Pakistan बेहतरी की तरफ जा रहा है या कि मज़ीद ख़राबी की तरफ जा रहा है। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक रिपोर्ट शाया करता है साल में, जिसे हम सीपीआई रिपोर्ट के नाम से जानते हैं, और ये उन्नीस सौ पचानवे से अब तक शाया करता आ रहा है। लेटेस्ट इसके अंदर दो हज़ार उन्नीस की है और इसके तहत Pakistan की जो रैंकिंग है वो एक सौ बीस है, जब एक सौ अस्सी ममालिक में से, जबकि Pakistan की रैंकिंग दो हज़ार सतारह में एक सौ सतारह थी, यानी Pakistan की रैंकिंग ख़राब हुई है। ऑन दी अदर हैंड जो हमारा नेबर है इंडिया, इंडिया की रैंकिंग दो हज़ार उन्नीस के अंदर अस्सी है, जबकि इसकी रैंकिंग दो हज़ार सतारह के अंदर इक्यासी थी, यानी कि वो बेहतरी की तरफ जा रहा है। चाहे एक पॉइंट ही बेहतरी की तरफ गया है, लेकिन बेहतरी की तरफ गया ज़रूर है। इस फैक्ट से हमें ये पता लगता है कि हमारे यहाँ पे ग्रेव सिचुएशन है, corruption के ऊपर कोई अमल दरामद या उसके सोल्यूशन की तरफ कोई काम नहीं किया जा रहा, बल्कि वो बढ़ रही है। हमें ये ग्रेव सिचुएशन में क्यों है, ये इस क्वेश्चन के आंसर चाहिए सेटिस्फाइंग, और उस सेटिस्फाइंग आंसर्स जो हैं वो क्या होंगी हमारी, वो हमारी रीजंस होंगी सारी की सारी। पैरा नंबर सिक्स के अंदर हमारे पास पहली रीज़न है, वो है Feudalistic politics in Pakistan. सारे के सारे अमीर लोग जो है ना वो पार्लियामेंट का हिस्सा बनते हैं, गरीब तो शायद बाहर से ही देखते हों, वो भी ज़िंदगी में एक ही दफ़ा। खैर, Pakistan का जो डेमोक्रेटिक सेटअप है उसको चलाने वाले हैं फ्यूडल्स। डेमोक्रेसी का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इसके अंदर आपके फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, सिंध बलोचिस्तान के, साउथ पंजाब के मखदूम हैं, फिर पंजाब के कैपिटलिस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, फिर क्लर्जी है के पी के की, ये सारे लोग हैं अमीर लोग या इन्फ्लुएंसर हैं जो कि अपने इलाके में, अपने हलके में के अंदर या तो अमीर अपनी ज़मीनों की वजह से या अपने पैसे की वजह से या फिर अपने मजहबी जो है रुतबे की वजह से वहाँ पे इन लोगों की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर हैं। इनके लिए मुश्किल नहीं होता, ये किसी भी पार्टी में जाते हैं और आसानी से ये लोग आपके पार्लियामेंट में पहुँच जाते हैं। अब जब ये फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, ये इस तरह जब पार्लियामेंट में जाते हैं तो इनका मुफाद यही होता है कि हमने अपनी पॉकेट भरनी है। bribes देते हैं, हिंडर करते हैं एजुकेशन के रास्तों को। अगर आप किसी मखदूम के इलाके में चले जाएं या अगर आप किसी मखदूम के इलाके से ही हैं तो आप इस चीज़ को बड़े अच्छे से समझ जाएंगे कि इन लोगों के अपने इलाके कितने खस्ता हाल हैं। एजुकेशन को प्रमोट नहीं होने देते, इंफ्रास्ट्रक्चर काम नहीं होता, सड़कें नहीं बनती। वजह क्या है? वो पैसे जो मिलते हैं वो जेबों में जाते हैं, वो अवाम पे नहीं लगते। तो ये एक बहुत बड़ी रीज़न है corruption की कि वो जो पैसा अवाम पे लगना होता है वो ये सारे उमरा पहले ही लेके खा लेते हैं।
अब फर्दर इसके अंदर ये है कि ये तो हो गई सारे पॉलिटिशियंस की बात। अब हम आ जाते हैं ब्यूरोक्रेसी पे और मिलिट्री पे, उसके अलावा जुडिशरी पे। तो ये वो लोग हैं बेसिकली जो मिडिल इनकम फैमिली से या लो इनकम फैमिली से जाते हैं मेजरली। मैं ये नहीं कह रहा कि उमरा में से लोग ब्यूरोक्रेसी में या मिलिट्री में नहीं जाते या जुडिशरी में नहीं जाते, वो भी जाते हैं, लेकिन अगर आप इसे कलेक्टिवली देखें तो इसमें मेजॉरिटी मिडिल इनकम या लो इनकम फैमिलीज़ के लोगों की है। अब मिडिल इनकम और लो इनकम फैमिली जब एक डिपार्टमेंट में जाते हैं जो कि पहले से ही पॉलिटिसाइज्ड हैं या करप्ट हैं, तो इन लोगों को भी समझ आता है कि यार या तो हम बिल्कुल साइड पे हो जाएं और सफ़र करते रहें या फिर हम इन लोगों के साथ मिलके हम भी पैसे बनाएं। तो फिर ये लोग क्या करते हैं, जो कि करप्ट नेचर वाले उनमें लोग होते हैं वो इन लोगों के साथ मिल जाते हैं, फिर इनके तबादले, इलीगल काम, वो सारा कुछ होता रहता है। तो ये सारा कुछ हमने ये डिस्कस किया कि हमारे बाकी इदारों को हमारे Feudalistic निज़ाम ने पोलिटिसाइज़ करके उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया हुआ है। तो उसके अलावा ये भी कि वो ऑनेस्ट ऑफिसर को बियर ही नहीं करते। अब बेसिकली जब मैंने विसल ब्लोअर की बात की थी तो विसल ब्लोअर यही ऑनेस्ट ऑफिसर होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है Lack of Transparency का इन पब्लिक सेक्टर, और इसके साथ जुड़ जाता है नॉलेज का भी। ट्रांसपेरेंसी होता है ओपननेस, आपका, आपकी हुकूमत क्या कर रही है क्या नहीं कर रही वो ट्रांसपेरेंट नहीं है। कुछ चीज़ें पब्लिक करती हैं, कुछ चीज़ें पब्लिक नहीं करती, इस वजह से मसले मसाइल होते हैं। हमें तब पता लगता है जब गवर्नमेंट बदल जाती है और नई आने वाली गवर्नमेंट की पिछली जाने वाली गवर्नमेंट के साथ अदावत होती है, फिर वो बताती है इन्होंने यहाँ पे इतना गबन किया, यहाँ पे इतना गबन किया, यहाँ पे इतना गबन किया। उसके बाद जब वो चले जाते हैं, नए आने वाली पार्टी फिर बताती है कि इन्होंने इस इस इदारे में corruption की। तो ये सिलसिला कार चलता रह, चलता रहता है। वजह क्या है? ट्रांसपेरेंसी नहीं है, लोगों को नॉलेज भी नहीं है। जब लोगों को नॉलेज नहीं है, लोगों को नहीं पता कि अपनी टैक्स रिटर्न किस तरह फाइल करनी है, लोगों को ये नहीं पता कि उन्होंने एफआईआर किस तरह दर्ज करवानी है, लोगों को ये नहीं पता कि उन्होंने अपना ड्राइविंग लाइसेंस किस तरह बनवाना है, तो फिर मसले मसाइल होते हैं। ठीक है, यानी आपकी Lack of नॉलेज और Lack of Transparency, इन दो बड़ी वजूहात की वजह से corruption को जगह मिल जाती है, वो अपनी वहाँ पे जड़ें गाड़ सके। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है कि हमारे यहाँ पे करप्ट को अकाउंटेबल नहीं ठहराया जाता। जैसे कि हम डिस्कस कर चुके कि हर इदारे के अंदर corruption है, हमें नहीं पता कि आशियाना का फैसला होगा नहीं होगा, होगा तो क्या होगा। ठीक है, पनामा के साथ क्या हुआ हमने देख लिया, मुशर्रफ साहब का केस हम देख रहे हैं, कोई उसमें पेशरफ्त नहीं है। जरदारी साहब की बात कर लें, वहाँ पे भी यही मामला आता है। शुगर का इशू खुला, जहांगीर तरीन साहब बाहर चले गए, इसहाक डार साहब हैं वो अभी तक आए नहीं, अहद चीमा है उसके भी उन दिनों काफ़ी ज़्यादा वो थी कि अरेस्ट कर लिए कर लिए, अब कहाँ हैं, बाहर हैं अंदर हैं, हमें कुछ पता नहीं है। तो ये यहाँ पे एक बहुत बड़ा मसला है कि जो corruption करता है वो उसका हिसाब नहीं देता। अगर उसका हिसाब हो, उसे अकाउंटेबिलिटी का डर हो, उसे ये पता हो कि सज़ा लाजमी मिलनी है, सिवियरिटी यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं होती कि कितनी सज़ा सख्त होगी, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि कन्फर्मिटी हो, सर्टेनिटी हो कि वाकई सज़ा होगी, मुझसे पूछा जाएगा अगर मैं corruption करता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे ये दोनों चीज़ें हमें नहीं मिलती, इसलिए ये corruption वाले जो लोग होते हैं, जो करप्ट लोग होते हैं, वो धड़ल्ले से किए जाते हैं और मसला जो है वो सारों के लिए बन जाता है। जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे यहाँ पे इदारे पोलिटिसाइज्ड हैं, वो पोलिटिसाइज्ड भी हैं और वो करप्ट भी हैं। हमारे यहाँ पे weak and corrupt law enforcing institutions हैं। अगर हम बात करें एफआईए की, corruption वहाँ मौजूद है, एंटी corruption की corruption वहाँ पे भी मौजूद है। अगर हम NAB की बात करें तो NAB को बने 21 साल हो गए हैं। 1999 के अंदर मुशर्रफ साहब ने इसका इनिशिएटिव लिया था, लेकिन 21 साल में इसकी क्या कारकर्दगी है हमें खुद नहीं पता। पॉलिटिकल प्रेशर के अंदर ये रही है, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आई, उन्होंने एक किस्म का इसे बिल्कुल ही ख़त्म करने वाली बात कर दी थी। पीटीआई की गवर्नमेंट आई, थोड़ी सी इसके अंदर नई जान आई, और उसमें भी क्या हुआ कि कुछ हद तक ये भी लगने लगा कि ये शायद जो है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। फर्दर इसमें ये हुआ कि अगर बात की जाए मिलिट्री डिक्टेटर के ख़िलाफ़ कार्रवाई की, तो NAB उसके लिए विलिंग नहीं थी तब तक जब तक उसे कोर्ट की तरफ से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर ना आ गया। यानी कि ये सारे के सारे वो इदारे हैं जिन्हें हमने corruption को डिटेक्ट करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसे एलिमिनेट करने के लिए रखा था, बनाया था, और वो लोग खुद क्या कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे। हमारे यहाँ पे लॉज मौजूद हैं, जैसे corruption का लॉ है, 1947 एक्ट है, उसके बाद NAB ordinance 1999 का है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई पेश रफ्त नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है culture support the corrupt rather than whistle blowers. ईमानदार लोग हमारे विसल ब्लोअर्स बन सकते हैं। विसल ब्लोअर्स वो बंदे होते हैं जो कि आपका जो कोई गलती है या कोई corruption है उसकी निशानदेही कर दे, उसको पब्लिक कर दे, उसको हायर अथॉरिटीज़ तक पहुंचा दे, वो हमारे विसल ब्लोअर्स बन सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे इदारों के अंदर करप्ट लोगों की तादाद शायद ज़्यादा है, वो कल्चर प्रमोट करते हैं corruption का। हम इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं कि छोटा से छोटा भी इदारा हो, उसके अंदर लोगों का जो बिहेवियर है वो बहुत अनोइंग होता है। तो ऐसे में जो करप्ट लोग होते हैं उन वो थ्रेट होते हैं विसल ब्लोअर्स के लिए या ईमानदार लोगों के लिए। और जब ये एक्सट्रीम लेवल पे होती है तो फिर यहाँ तक ख़तरा होता है इन लोगों के लिए कि इन्हें किडनैप भी कर दिया जाता है, मार भी दिया जाता है, या इन लोगों को मुल्क छोड़ के भागना भी पड़ता है। तो ये भी एक वजह है कि हमारे यहाँ पे कल्चर करप्ट को ज़्यादा सपोर्ट करता है बनिस्बत विसल ब्लोअर्स के। अब सारी रीजंस डिस्कस करने के बाद इसके इफ़ेक्ट डिस्कस करेंगे कि हमारे पास इसकी वजह से क्या क्या मसले मसाइल हैं। हमारा इकनॉमिक क्राइसिस है, एनर्जी क्राइसिस है, वाटर क्राइसिस है। वजह क्या है कि जो पैसे इन चीज़ों के ऊपर लगने चाहिए वो इन पे लगते नहीं हैं, लोग खा पी जाते हैं। हमारा हेल्थ सिस्टम है वो उसकी मेल फंक्शनिंग है, हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसकी तरफ ध्यान कोई नहीं है।
मतलब बहुत सारे मसले मसाइल हैं और वजह क्या है, मेजरली corruption है। हमारा कोई भी इदारा फंक्शन इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उस तक उसका हक पहुंचता नहीं है, और जब उस तक उसका हक नहीं पहुंचता वो ना तो इदारा तरक्की करता है और ना ही उससे फ़ायदा उठाने वाले लोग। जबकि जो लोग पैसा लूटते हैं वो अपनी शाहाना ज़िंदगी गुजारते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है कि हमारे यहाँ पे क्राइम रेशो भी बढ़ रही है और सोशल फैब्रिक जो है वो भी डिस्टर्ब हो गया है। वजह क्या है? corruption. Corruption की वजह से जो जजेस या जो हमारी पुलिस वगैरह इन्वॉल्वमेंट है इनकी जस्टिस के अंदर, पैसे दे दो इंसाफ ले लो या फिर पैसे दे दो हम एफआईआर काट देते हैं, तो उससे क्या हो रहा है? उससे प्रमोट हो रहा है क्राइम्स का। जिन लोगों ने, जिनके पास पैसा है और वो क्राइम्स कमिट करते हैं या corruption करते हैं, वो तो आसानी से अपना इंसाफ लेके एक साइड पे हो जाते हैं, उनको तो कोई टेंशन ही नहीं होती। मसला किन लोगों के लिए बनता है फिर? गरीबों के लिए। एक कल्चर को प्रमोट कर दिया है corruption करने वालों ने कि पैसों के बगैर काम नहीं होना और पैसों के साथ काम कराना रिश्वत देना होता है, तो वो सारा कुछ corruption के अंदर आ गया। और मसला क्या हो रहा है, हम अवाम जो आम लोग हैं वो सफ़र कर रहे हैं इकोनॉमिकली भी और सोशली भी। फर्दर क्या होता है, हम हमसे टैक्स लिया जाता है। बेसिकली टैक्स कलेक्ट करने का मकसद यही होता है कि हम फंक्शनिंग करें अपने मुल्क की, लेकिन हम उसको देखते हैं कि वो पैसा हमसे लेके हम पे लगाने की बजाय या हमारे इदारों पे लगाने की बजाय या हमारे मुल्क पे लगाने की बजाय वो अपनी जेबें भर लेते हैं। जब वो अपनी जेबें भर लेते हैं तो जिन इदारों पे पैसे लगने चाहिए या जिन चीज़ों पे पैसे लगने चाहिए वो लगते नहीं हैं। फिर ये लोग नए टैक्स इम्पोज करते हैं हम लोगों पे, हम लोग वो नए टैक्स बर्दाश्त नहीं कर पाते, फिर हमें चीज़ें महंगी, उन लोगों को चीज़ें महंगी करनी पड़ती हैं। जब टैक्स भी नए लगते हैं तब भी महंगाई होती है। तो ये सारा इफ़ेक्ट जाता है गुर्बत की तरफ और महंगाई की तरफ, यानी corruption सपोर्ट करती है या उसकी वजह से एक इल, एक इफ़ेक्ट जो होता है माशरे के अंदर वो गुर्बत का और इन्फ्लेशन का होता है। पैरा नंबर 15 के अंदर हमारे पास पॉइंट है dependence on International Monetary Fund and other countries. जो पैसा हमने आप लोगों को दिया टैक्स की मद में वो तो आप खा पी गए, अगर आपने नहीं खाया तो आपसे पिछली हुकूमत ने खा लिया, आपने उनसे क्वेश्चन भी नहीं किया, उनमें से बहुत सारे बाहर भाग गए, आप उनको वापस भी नहीं ला सके। अब जब हम हम में इतनी सकत नहीं है कि आपके नए लगाए हुए टैक्सेस हम पे कर सके, तो आपके पास डेफिसिट बन रहा है। आप वो डेफिसिट किस तरह कवर करेंगे? आप जाएंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास या फिर आप किसी दूसरी कंट्री के पास जाएंगे कि हमें एड दो या हमें कर्जे दो, इंटरेस्ट बेस्ड कर्जे देंगे, फिर महंगाई, और अगर आपकी इमदाद करेंगे तो उनका इन्फ्लुएंस आप पे बहुत ज़्यादा है। आप किसी के साथ मुआहिदा करोगे जो उनके ख़िलाफ़ हैं, जैसे कि टर्की और अरब कंट्री की अदावत चल रही है। हमें सऊदीया ने जब लोन दिया था तो कुछ इस किस्म का मसला भी हुआ था कि टर्की ने कहा था कि इन्होंने इन्फ्लुएंस किया है पाकिस्तान को कि अगर आपने टर्की के साथ कोलैबोरेशन की तो हम आपको मज़ीद जो लोन्स वगैरह या एड्स वगैरह नहीं देंगे। यूएस के साथ भी यही सिनेरियो रहता है हमारा, रहा है काफ़ी देर। तो हमारी डिपेंडेंस दूसरी कंट्रीज़ और मॉनेटरी फंड की तरफ बनाने वाले कौन है? करप्ट लोग, पॉलिटिशियंस। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि अपनी जेबें हमारे टैक्स से भर के आप लोगों ने ऐसा खसारा पैदा कर दिया हुआ है कि अब हमारा मुल्क दूसरे मुल्कों का मकरूज़ भी हो गया, मफलूज भी हो गया और उनके बगैर हमारा मुल्क नहीं चल पा रहा। Tarnishes the image of country. Corruption एक बंदे की नहीं, पूरे मुल्क की जो है उस साख्त को ख़राब कर देती है। वो इस तरह कि जब किसी दूसरे मुल्क को पता लगता है कि ये करप्ट है, क्योंकि सालाना एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट शाया होती है और उसमें रैंकिंग आती है, वो रैंकिंग बताती है कि इनका स्कोर क्या है, ये अच्छाई की तरफ जा रहे हैं, बुराई की तरफ जा रहे हैं। तो आलमी इदारे, दूसरी कंट्रीज़ काफ़ी ऑब्जर्व करती हैं कि ये कंट्री कैसी है, यहाँ के लोग कैसे होंगे, इदारे कैसी हैं, गवर्नमेंट कैसी है। तो वो एक बहुत बुरा आलमी सतह पे एक इम्पैक्ट जाता है कि आपकी इमेज ख़राब हो गई है। और हमारी, जैसे हमने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में देखा कि corruption इंडेक्स में हम मज़ीद ऊपर की तरफ जा रहे हैं, यानी बुराई की तरफ जा रहे हैं। 117 से हम 120 की तरफ चले चुक गए हुए हैं। पैरा नंबर 17 के अंदर हमारे पास है halt the progress of economic progress of a country. चूँकि हमारी साख्त ख़राब हो गई, पंजाबी में तो उसे कहते हैं व्यवहार ख़राब होना, अब बाकी भाई क्या कहते हैं सिंधी में या बलोची में, और बाकी जो हमारे गिलगित के भाई हैं या जो भी लोग हैं वो किस तरह इसे देखते हैं मुझे नहीं पता। बहरहाल यहाँ पे इसे कहते हैं कि व्यवहार ख़राब हो गया। खैर, अगर हमारा हमारी साख ख़राब हो गई है तो हमारे मुल्क में कोई क्यों इन्वेस्टमेंट करेगा, जब उनको पता है कि यहाँ पे corruption है, हमने अगर इन्वेस्ट किया हमारे पैसे खाए जाने हैं, हमें बजाय इसके कि हमारे इन्वेस्टमेंट से प्रॉफिट्स हो हमें लॉसेज होंगे, बिला वजह के लॉसेज होंगे, तो फिर एफ डी आईज रुक जाती हैं। एफ डी आईज के रुकने से जब आपके मुल्क में सरमायाकारी नहीं हो रही, कारोबार मज़ीद नहीं बढ़ रहा, पैसे बन नहीं रहे हैं, तो फिर आपका मुल्क तरक्की की तरफ तो जा नहीं सकता। तो ये एक बहुत बड़ा इल है जो कि corruption हमें देती है। आपकी साख्त ख़राब करके आपकी इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्राइसिस भी लाती है, उसके अलावा आपकी इकोनॉमिक प्रोग्रेस को भी रोक देती है। पैरा नंबर 18 के अंदर हमारे पास इसकी रेमेडी है कि अब ये सारा कुछ मामला तो ख़राब है, तो हमें करना क्या चाहिए। एक तो ये चीज़ है कि हमारे स्ट्रॉन्ग लीगल फ्रेमवर्क और इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ होनी चाहिए। जो हमारे इदारे बने हुए हैं, NAB हो गया, एफ आई ए हो गया और एंटी corruption होगा, उनका जो सोल पर्पज़ है उन्हें वो अचीव करना चाहिए। उनके अंदर से पॉलिटिसाइजेशन जो है उसे ख़त्म करने की सख्त ज़रूरत है और उनको इंडिपेंडेंटली काम करने दें ताकि वो काम करें और हमारे अंदर से ये जो corruption का जो इशू है उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें। तो इसमें पॉइंट यही होगा हमारा कि जो लोग इसको, जो कल्प्रिट्स हैं उनको पनिश किया जाए। और इसके अंदर हमें हेल्प कौन कर सकते हैं कि एक तो हमारा स्ट्रॉन्ग लीगल फ्रेमवर्क हो, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट ब्रांचेस जो है, जो इदारे हैं वो अच्छे से काम करें। उसके अलावा हमारा independent and effective court system हो कि पता हो कि corruption की सज़ा मिलनी ही मिलनी है। सिविल सोसाइटी भी इसमें अपना किरदार अदा कर सकती है, उसके अलावा एनजीओज भी कर सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है कि आप रिफॉर्म्स करें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के। रिफॉर्म जो हैं वो किस किस्म के नौइयत के होने चाहिए कि आप स्ट्रेंथन करें रोल ऑडिटिंग एजेंसीज का, ताकि आपको पता हो कि हमारी जो भी यहाँ पे गबन हुआ है या वो जल्दी ही यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा। और हाईलाइट होने के बाद अगर हम नेक्स्ट पॉइंट में उसको ट्रांसपेरेंसी में ले जाएंगे, अगर वो पब्लिक हो गया तो हमारी corruption उसी वक्त पकड़ी जाएगी। उसके अलावा एक और चीज़ ये है कि आप बजट information वो तो यहाँ पे काफ़ी हद तक डिस्क्लोज़ की जाती हैं, लेकिन उसके अंदर जो मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ रिसोर्सेज है वो डिस्कस नहीं किया जाता। सेकेंडली, एक इनिशिएटिव लिया गया था इन्वॉल्वमेंट का ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल श्रीलंका के थ्रू, जिसके अंदर उन्होंने पार्टिसिपेटरी बजट्स किए थे और ट्रेनिंग दी थी लोकल कम्युनिटीज़ को। उनका काम कमेंट करना होता था बजट के ऊपर। यहाँ पे हम में से किसी आम आदमी को कमेंट करने की इजाज़त नहीं है, लेकिन ये बजट लोकल गवर्नमेंट के थे। फिर भी अगर इस किस्म की इंटरेक्शन हो तो फिर काफ़ी हद तक लोगों के कंसर्न्स पहुंच जाते हैं, लोकल गवर्नमेंट्स तक पहुंच जाएं तो फिर ऊपर तक वो पहुंचते जाते हैं। तो लिहाजा ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के एरियाज़ का रिफॉर्म्स करें। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है क्लोजिंग इंटरनेशनल लूप होल्स। पैसा मुल्क से बाहर जाता है स्विट्ज़रलैंड अकाउंट में, वो कैसे जाता है? या तो सी रूट्स के थ्रू या लैंड रूट्स के थ्रू कोई बंदा लेके जाता है, या फिर वो बैंकिंग चैनल के थ्रू। Money laundering का एक बहुत ही फेमस तरीकाकार है जिसे हम वायरिंग कहते हैं। वायरिंग में होता ये है कि आप एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे और सो ऑन अकाउंट्स के अंदर अपना पैसा घुमाते रहते हो, यहाँ तक घुमाते हो कि आपका ओरिजिनल सोर्स ख़त्म हो जाता है। ये वायरिंग टेक्निक ही थी जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी के ऊपर केसेस वगैरह हुए हुए हैं। फालूदे वाले के अकाउंट में पैसे चले गए, फिर किसी और के में चले गए, फिर किसी और के में चले गए। ये सारे फेक अकाउंट्स थे और इसमें बैंकिंग के जो अथॉरिटेटिव बंदे होते हैं वो आपका काफ़ी साथ दे गए थे इसमें। तो ये वो वायरिंग टेक्निक है Money laundering की। इनको आइडेंटिफाई करें और इनके ऊपर काम करने की कोशिश करें। तो लिहाजा अगर हम इन पे काम नहीं करते तो फिर मसले मसाइल हमारे लिए वहीं के वहीं खड़े हैं। एक इनिशिएटिव लिया था खान साहब ने चालीस हज़ार का बॉन्ड बंद करने का। उसकी एक अहम वजह यह भी है कि चालीस हज़ार का बॉन्ड कैरी करना बहुत आसान है। आप दस नोट कैरी करें, आप चार लाख रुपया कैरी कर सकते हैं। अगर उसकी निस्बत आप थाउजेंड के नोट में उसे कैरी करना चाहें तो आपको तकरीबन उसके चार बंडल चाहिए कैरी करने के लिए और चार बंडल कैरी करना काफ़ी ज़्यादा होता है, जबकि आप जस्ट वो चार नो, दस नोट अपनी जेब में आसानी से कैरी कर सकते हो। तो ये एक लूप होल था। ये सारा कुछ हमने डिस्कस कर लिया कि हम इंटरनेशनल लूप होल्स को आइडेंटिफाई करें और उनको ख़त्म करने की कोशिश करें। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है पैरा नंबर 21 के अंदर empowering the public through the awareness campaigns. मैंने अक्सर ये जिक्र किया है कि जो लोग पढ़ चुके हैं उनको अब आप दोबारा नहीं स्कूल के अंदर एडमिट कर सकते, या जो नहीं पढ़े और उनकी एज ज़्यादा हो गई है आप उनको नहीं पढ़ा सकते, उनके लिए अवेयरनेस कैंपेन्स होती हैं। तो स्ट्रेंथन करें सिटीज़न को, आप उनको अवेयर करें कि corruption क्या चीज़ है, कौन कौन से तरीके से लोग करते हैं, चाहे वो इदारों के अंदर काम कर रहे हैं, चाहे वो वैसे ख़ुद से काम कर रहे हैं, उनको अंदाज़ा होना चाहिए कि हमारे इर्द गिर्द कोई corruption का इशू तो नहीं हो रहा। इसके अंदर सपोर्ट कौन कर सकता है? हमें मीडिया कर सकती है, हमें एनजीओ कर सकता है, हमारी गवर्नमेंट अगर विलिंग है तो वो भी कोई कंपेन्स चला सकती है, प्रमोटेड कंपेन्स चला सकती है, ताकि हमें अवेयर रहें कि इस किस तरह से corruption होती है और हमें इन चीज़ों को अगर हमें नज़र आती हैं तो आइडेंटिफाई करके किसी मुतलका अदारे को बताना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है remedies में ही promoting and protecting whistle blowers. Whistle blowers मैं आपको बता चुका कि वो ईमानदार लोग जो इदारे के अंदर मौजूद हैं लेकिन वो खामोश हैं, तो आप इनको प्रमोट करें, प्रोटेक्ट करें। इनको जो राइट दिया गया हुआ है सेक्शन 10, 11 एंड 12 के अंदर, और आपका जो लॉ है वो है पब्लिक इंटरेस्ट डिस्क्लोजर एक्ट 2017, इसके तहत इन लोगों को राइट है कि इनको प्रोटेक्ट किया जाए, लेकिन वो खामोश रह जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अगर हमें सर्टेनिटी ना हुई, हमें किसी हमें बचाया ना गया तो हमें हमारी लाइफ को भी थ्रेट है, हमारी फैमिली को भी थ्रेट है। तो फिर ऐसे में ये लोग खामोश के खामोश रहे चाहिए। हमें चाहिए कि हम प्रमोट करें, प्रोटेक्ट करें, क्योंकि ये वो एग्जैक्ट लोग हैं जो हमें बता सकते हैं कि किसने corruption की, हम इनके सबॉर्डिनेट्स ने की, कोलीग्स ने की, हेड्स ने की, ये बता सकते हैं। लेकिन खामोश रह जाते हैं क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि हमें प्रोटेक्ट नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट पैराग्राफ हमारे पास है ensuring transparency through the right of information. Right of information के ऊपर भी एक कानून मौजूद है जो कि आरटीआई एक्ट 2017 है। ये एक पॉजिटिव इनिशिएटिव है कि गवर्नमेंट ने कम अज़ कम ये बना दिया है कि आपको हक है कि आप information ले सकते हैं, लेकिन हसास information आपको फिर भी नहीं मिलेगी जो जो कि वाकई गवर्नमेंट समझती है ना कि ये पब्लिक इंटरेस्ट की है, वो डिस्क्लोज कर देगी। तो फिर गवर्नमेंट को इसे इम्प्लीमेंट करवाना चाहिए या अमेंड करना चाहिए कि जिसको जिस इदारे से रेलिवेंट जो information चाहिए उसको मिलनी चाहिए। जब ओपननेस होगी, हर इदारे की पब्लिक स्पेंडिंग का लोगों को पता होगा कि इधर से इतने पैसे आए, इधर इतने लगे, तो फिर उन लोगों के लिए आसान हो जाएगा एतबार करना भी, और जो corruption करते हैं उन लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा corruption करना, चूँकि उन्हें पता होगा कि अगर हमने कोई corruption की तो हमारे अकाउंट्स या हमारी चीज़ें पब्लिक हैं और जिन्होंने हमें पकड़ लिया तो हमें बहुत सख्त सज़ा मिलने वाली है।
लास्ट पॉइंट हमारे पास ये है कि जो corruption करते हैं उनको अकाउंटेबल बनाया जाए, हिसाब लिया जाए, एहतसाब एहतसाब जो खान साहब काफ़ी चीखते रहे हैं वो वाकई होना चाहिए। अगर आप किसी का एहतसाब नहीं करते, करप्ट बंदे का, करप्ट पॉलिटिशियन का, ब्यूरोक्रेट का, मिलिट्री का, तो आप फिर जुल्म कर रहे हो, आप फिर दूसरों को मौका दे रहे हो कि वो आएँ और corruption करें। और दूसरी चीज़ इसके अंदर इम्पॉर्टेंट यही है कि सिवेरिटी ऑफ पनिशमेंट इम्पॉर्टेंट नहीं होती, सर्टेनिटी होती है। जिसे पता है कि यार इसकी सज़ा मौत है लेकिन वो मिलनी नहीं है, वो corruption करता रहेगा। जिसको पता है कि इसकी सज़ा हाथ काट देना है और वो वाकई सज़ा मिल जानी है, तो वो corruption नहीं करेगा। इसीलिए सिवेरिटी ऑफ पनिशमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, सर्टेनिटी ऑफ पनिशमेंट इंपॉर्टेंट है कि वो सज़ा वाकई मिलेगी। उम्मीद है कि आपको काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा। कंक्लूजन आप इसका खुद लिखेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।